दोस्तो आज बात बॉलिवुड एक्टर संजय खान जी और बॉलिवुड के लेजेंडरी एक्टर राज कपूर जी की राज कपूर जी ने संजय जी से क्यूं कहा के एक हिंदू एक मुसल्मान दोनों पक्के पठान संजय खान जी पर एक वीडियो में पहले भी बना चुका हूँ जिसका आप लोगों ने बहुत अच्छा रेस्पूंस दिया था इसके लिए आप सब का थैंक यू संजय खान जी ने एक फिल्म बनाई थी चांदी सोना इस फिल्म में राज कपूर जी का एक बहुत एहम रोल था फिल्म की शूटिंग कंप्लीट होने के बाद संजय खान जी एक लाग रुपे कैश एक लिफाफे में लेकर पहुँचे राज कपूर जी के घर और उनसे कहा कि ये आपकी फिल्म का महन ताना है राज कपूर जी ये सुनकर बहुत नराज हुए और उनसे बोले के संजय अगर ये फिλ्म शशी कपूर बनाता तो क्या मैं उस से पैसे लेता ये पैसे तुम वापस रख लो लेकिन संजे खान जी ने कहा कि राज साहब इसमें तो आपकी महनत लगी है ये पैसे तो आपको रखने पड़ेंगे तब राज कपूर जी ने कहा कि संजे एक हिंदू एक मुसल्मान दोनों पक्के पठान और पेशावरी पठान मैं भी पेशावर से हूँ और तुम भी पेशावर से हो अगर तुम कभी कोई ऐसी फिल्म बनाओ जिसमें मेरा एक एहम रोल हो यानि पूरा फुल फलेजड मेरा रोल हो तब मैं तुम से मुमांगी रकम मांग लूँगा ये बास सुनकर सम्जेख खान जी वापस आ गए और उसके कुछ सालों के बाद संजेख खान जी ने एक फिल्म बनाने की सोची नाम था अब्दिल्ला अब्दुल्ला में राज कपूर जी का बहुत एहम और बड़ा रोल था इसी रोल के लिए संजय खान जी राज कपूर जी के पास गए और उन से सारा डिसकेशन किया राज कपूर जी रेडी हो गए तब संजय खान जी ने कहा कि राज साहब इस फिल्म के आप कितने पैसे लेंगे ये सुनकर राज कपूर जी की आँखों में शरारत जागी राज कपूर जी लेटे हुए थे और छट की तरफ देख रहे थे अचानक उन्होंने एक बड़ी रकम बोल दी संजय खान जी ने कहा ठीक है राज साहब डन लेकिन तभी राज साहब बोले कि संजय मैं तो मजाग कर रहा था इतनी बड़ी रकम मैं तुम से नहीं ले सकता लेकिन तभी संजा खान जी नहें ने कहा कि राजश आप ही ने एक दिन कहा था कि एक हिंदू एक मुसल्मान दोनों पके पठान तो अब ये आपको मेरी बात माननी पड़ेगी और मैं आपको इतनी ही रकम दूँगा और राज साहब ने संज़ जी से ये भी कहा था कि हिंदू मुसल्मान की जुबान बहुत पक्की होती है तो ये बात सुनकर राज साहब बोले ठीक है डन ये सारा किस्सा होने के बाद जैसे ही संज़ रूम से बाहर आए तो देखा सामने रंधीर कपूर जी खड़े हैं रंधीर कपूर जी को जब पता लगा तो उन्होंने संज़ खान जी से कहा कि तुम राज कपूर जी को क्यों साइन कर रहे हो वो तो शूटिंग पे दो बज़े से पहले पहुचेंगे ही नहीं तब संज़ खान जी ने कहा कि नहीं हमारी बात हो चुकी है राज साहब ठीक बारा बज़े शूटिंग के लिए पहुच जाया करेंगे तब रंधीर कपूर बोले कि हमारे यहां तो दो बज़े मुरगे की बांग होती है राज साहब दो बज़े से पहले नहीं उठेंगे लेकिन दोस्तो हुआ इसका उल्टा ही राज साहब फिल्म अबदुल्ला की शूटिंग के सेट पर ठीक बारा बज़े पहुच जाया करते थे उनको देखकर लोग अपनी घड़ी भी मिला लिया करते थे ऐसे थे पराने लोग एक दूसरे के लिए दिल में इज़त, प्यार, महबत और अपने वादे के एक दम पके तो दोस्तो उसके बाद फिल्म अबदुल्ला बनी रिलीज हुई बहुत बड़ी हिट साबित हुई और जिन लोगों ने फिल्म अबदुल्ला देखी है उनको पता है कि इस फिल्म में राजकपूर जी ने क्या बहतरीन लाजवाब परफार्मिल्स दी है तो बस यही ताज के वीडियो में अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना फिर मिलता हूं किसी और वीडियो में किसी और किसे के साथ